देश में बढ़ती जनसंख्या एक बड़ा मुद्दा बन गया है और खासकर जब से यूएन की रिपोर्ट आई है, इस पर कुछ ज्यादा ही चर्चा शुरू हो गई है। दरअसल रिपोर्ट में यह कहा गया कि 2023 में भारत आबादी के मामले में चीन को पीछे छोड़ देगा। अब जैसे ही ये रिपोर्ट आई, बीजेपी को तो जैसे मौका मिल गया एक खास समुदाय को टारगेट करने का, और आदत से मजबूर बीजेपी ने सारा ठीकरा एक वर्ग पर फोड़ना शुरू कर दिया है। हालांकि ये पहला मौका तो नहीं है जब बीजेपी और संघ की तरफ से इस तरह के बयान दिए गए हों, और अब इस बहस के बीच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख mohan bhagwat ने कुछ ऐसा बोल दिया कि जिस पर यह बहस और ज्यादा तेज हो गई है। तो क्या बोल गए mohan bhagwat, और क्या सिर्फ एक ही वर्ग है बढ़ती जनसंख्या का जिम्मेदार? क्यों हर बार सिर्फ एक ही समुदाय को बताया जाता है जिम्मेदार? इन सभी पर हम अपनी आज की स्पेशल रिपोर्ट में चर्चा करेंगे। तो मैं अंशिता श्रीवास्तव स्वागत करती हूं आप सभी का। चलिए बढ़ते हैं आगे। देश में बढ़ती आबादी हमेशा से ही चिंता का विषय रहा है। लगभग सभी सरकारों ने आबादी पर नियंत्रण करने के लिए कई तरह के अभियान भी चलाए हैं, जिसमें 70 और 80 के दशक में उस समय की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने एक नारा भी दिया था, हम दो हमारे दो। ये नारा सरकार ने इसलिए दिया था ताकि सामाजिक जागरूकता फैले और लोग ज्यादा परिवार ना बढ़ाएं, और आज भी इसी तरह के प्रयास लगातार जारी हैं। लेकिन बीजेपी राज में जनसंख्या नियंत्रण की कोशिशों ने एक अलग ही रूप ले लिया है, और वो है सिर्फ एक समुदाय को टारगेट करना। जब भी देश में जनसंख्या का मुद्दा तूल पकड़ता है, बीजेपी की तरफ से एक ही समुदाय को इसका जिम्मेदार बताने की कवायद तेज हो जाती है। सिर्फ बीजेपी ही नहीं, संघ भी इसी कोशिश में लगा रहता है कि कैसे एक विशेष समुदाय पर निशाना साधा जाए। तो क्या वाकई देश की बढ़ती जनसंख्या के लिए मुस्लिम जिम्मेदार हैं, या जैसा कि कुछ लोगों की तरफ से अपनी राजनीति चमकाने के लिए इस तरह की बातें फैलाई जाती हैं कि कुछ समय बाद जनसंख्या के मामले में हिंदू पीछे हो जाएंगे? इन सब बातों में कितनी सच्चाई है, इस पर भी हम करेंगे चर्चा। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि आज हम इस बारे में चर्चा कर क्यों रहे हैं, कहां से उठा ये विवाद। तो आपको बता दें कि संघ प्रमुख mohan bhagwat ने जनसंख्या विस्फोट पर छिड़ी बहस के बीच कहा कि सिर्फ खाना और आबादी बढ़ाना तो जानवर भी करते हैं, शक्तिशाली ही जीवित रहेगा, ये जंगल का कानून है। जीवित रहना जीवन का लक्ष्य नहीं होना चाहिए, दूसरों की रक्षा करना ही मनुष्य की निशानी है। इतना ही नहीं, एक विशेष समुदाय पर निशाना साधते हुए भागवत ने कहा, धर्म परिवर्तन अलगाववाद की ओर ले जाता है, धर्मांतरण व्यक्ति को जड़ों से अलग करता है, इसलिए हमें धर्म परिवर्तन को रोकने का प्रयास करना चाहिए। अगर हम चाहते हैं कि भारत भारत के रूप में बना रहे तो हमें वो होना चाहिए जो हम हैं, नहीं तो भारत भारत नहीं रहेगा। इसलिए हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि धर्म हर जगह व्याप्त हो।
अब mohan bhagwat के बयान पर बहस छिड़ना तो लाजमी है। ऐसे में mohan bhagwat के इस बयान पर अब एआईएमआईएम प्रमुख asaduddin owaisi की प्रतिक्रिया भी आ गई है। asaduddin owaisi ने भागवत पर निशाना साधते हुए कहा कि भागवत धर्म परिवर्तन से क्यों डर रहे हैं? धर्म परिवर्तन तो भारत के संविधान में एक मौलिक अधिकार है। अगर कोई अपना मजहब चेंज कर रहा है तो उससे आपको क्या तकलीफ हो रही है? कोई भगवान को मानता है, कोई अल्लाह को मानता है, कोई नहीं मानता है। यही तो भारत की खूबसूरती है। भागवत पर निशाना साधते हुए owaisi ने कहा कि भारत की 50% आबादी 25 वर्ष से कम उम्र के युवाओं की है। उनके लिए मोदी सरकार ने क्या किया? बेरोजगारी इस देश का ज्वलंत मसला है। धर्म परिवर्तन से भारत का क्या ताल्लुक? भारत का कोई धर्म है? आरएसएस चाहती है कि भारत का एक धर्म हो। इतना ही नहीं, owaisi ने आगे ये भी कहा कि भागवत को एक समुदाय के लिए इतनी नफरत क्यों है? वो कभी रोजगार की बात क्यों नहीं करते, जबकि बेरोजगारी देश का ज्वलंत मुद्दा है। भागवत के बयान पर owaisi जमकर बरसे। हालांकि ये पहला मौका नहीं था जब संघ या बीजेपी की तरफ से इस तरह के बयान दिए गए हों। इससे पहले विश्व जनसंख्या दिवस पर यूपी के सीएम yogi आदित्यनाथ ने भी ऐसा बयान दिया था जिसने बवाल मचा दिया था और खुद बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री को yogi का ये बयान पसंद नहीं आया था। दरअसल सीएम yogi ने कहा कि ऐसा ना हो कि किसी वर्ग की आबादी की बढ़ने की गति और उसका प्रतिशत ज्यादा हो और कुछ जो मूल निवासी हों उन लोगों की आबादी का स्थिरीकरण हो। हम लोग जागरूकता के जरिए एनफोर्समेंट के माध्यम से जनसंख्या संतुलन की स्थिति पैदा करें। हालांकि सीएम yogi ने इस बयान में किसी वर्ग विशेष का नाम नहीं लिया, लेकिन उनका इशारा किस तरफ था इससे सभी वाकिफ हैं। और इसी के बाद पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने इस बयान की निंदा की थी। उन्होंने ट्वीट कर कहा था कि बेतहाशा जनसंख्या किसी मजहब और जाति की समस्या नहीं है, बल्कि मुल्क की मुसीबत है। इसे जाति धर्म से जोड़ना जायज नहीं है। और आज एक बार फिर सीएम yogi अपने बयान के चलते घिर गए हैं। दरअसल जनसंख्या में इजाफे के लिए मुस्लिमों को जिम्मेदार नहीं ठहराना चाहिए। owaisi ने कहा, उनके अपने हेल्थ मिनिस्टर का कहना है कि जनसंख्या नियंत्रण के लिए किसी कानून की जरूरत नहीं है। मुस्लिम ही गर्भ निरोधक उपायों का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। जनसंख्या के लिए एक समुदाय को घेरना कोई नई बात नहीं है, क्योंकि इसके जरिए सिर्फ एक समुदाय को टारगेट किया जाता है, जैसा कि भागवत और सीएम yogi ने किया। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल ये है कि क्या वाकई एक ही समुदाय इस जनसंख्या के लिए जिम्मेदार है? जनगणना के आंकड़ों का अध्ययन करेंगे तो पता चलेगा कि जो सोचते हैं वो गलत है। 2015 के आंकड़ों से ये बात साफ है कि मुसलमान भारत में अल्पसंख्यक हैं, लेकिन साल 2011 की जनगणना पर आधारित इन आंकड़ों को जिस तरह से पेश किया गया है, उससे भारत के एक तबके की इस सोच, जो गलत सूचना पर आधारित है, को शायद बल मिले कि मुसलमान जल्द ही इस देश में बहुसंख्यक हो जाएंगे। आंकड़ों के अनुसार पिछले एक दशक में मुसलमानों की जनसंख्या में बढ़ोतरी की दर 24.6% रही है। ये दर हिंदुओं की जनसंख्या वृद्धि की दर यानी सात प्रतिशत से करीब आठ प्रतिशत ज्यादा है। लेकिन ये आंकड़े इस बात को बहुत साफ नहीं करते कि मुसलमानों की जनसंख्या वृद्धि की दर में पिछले कुछ दशकों में बहुत तेजी से कमी आई है। 2001 से 11 के दौरान न सिर्फ जनसंख्या वृद्धि दर में भारी कमी आई है, बल्कि इस दौरान मुसलमानों की जनसंख्या बढ़ोतरी दर में भी भारी गिरावट दर्ज की गई है। भारत की पहली जनगणना के समय भारत की कुल आबादी तकरीबन 36 करोड़ थी। इसमें से तकरीबन चौरासी फीसदी हिस्सा हिंदू धर्म के मानने वाले लोगों का था और महज 9.8 फीसदी हिस्सा मुस्लिम धर्म के अनुयायियों का था। यानी 36 करोड़ में केवल 3 करोड़ के आसपास की आबादी मुस्लिम धर्म की थी और तकरीबन 33 करोड़ की आबादी हिंदू धर्म को मानने वाले लोगों की थी। साल 2011 की जनगणना के बाद भारत की कुल आबादी में हिंदुओं की जनसंख्या तकरीबन छियानवे करोड़ हो गई और मुस्लिमों की जनसंख्या तकरीबन 17 करोड़। यानी पहली जनगणना के समय हिंदू और मुस्लिम आबादी के बीच अगर 30 करोड़ का अंतर था तो साल 2011 में ये अंतर बढ़कर उनासी करोड़ हो चुका है। आंकड़े ये भी बताते हैं कि मुस्लिमों की जनसंख्या की वृद्धि दर में हर साल गिरावट दर्ज की जा रही है। ये गिरावट हिंदुओं से ज्यादा है। इस तरह से देखा जाए तो हिंदू और मुस्लिम आबादी के बीच का अंतर जमीन और आसमान की तरह है। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई भी मुस्लिमों की जनसंख्या को ये कहकर संबोधित कर रहे हैं कि ये समुदाय खूब बच्चे पैदा करता है, तो ये बिल्कुल तथ्यहीन और भ्रामक बात है और ये सब सिर्फ अपनी राजनीति को चमकाने के मकसद से कहा जा रहा है। तो आज की इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB LIVE, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB LIVE, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।